Hello friends, welcome to my channel study for you. So guys, जैसा कि आज जो आपका ntpc का 9 मार्च का सभी शिफ्टों का एग्ज़ाम हो गया दोस्तों, जिसका जो है मैं आपको बिल्कुल 100% एक्यूरेट आंसर के साथ जो है इस वीडियो में बताऊंगा। तो देख लेते हैं कि किस प्रकार के जो है आज आपके 9 मार्च के सभी शिफ्टों के एग्ज़ाम में जो प्रश्न पूछे गए हैं। उससे पहले एक बात और दोस्तों कि जिन्होंने भी अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो रेलवे से रिलेटेड पल पल की अपडेट के लिए जो है चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा और बगल में ही आपको एक बेल आइकन यानी घंटे का निशान भी दिख रहा होगा, तो आप उसे भी जो ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग सेकंड शिफ्ट के जो प्रश्न को देख लेते हैं, उसके बाद जो आपको फर्स्ट शिफ्ट के जो है टोटल प्रश्न देखने को मिल जाएगा। तो सेकंड शिफ्ट में जो आज आपका पहला क्वेश्चन आया था कि कामाख्या मंदिर ये जो है किस राज्य में है, तो देखिए ये जो कामाख्या मंदिर है ना ये आपका असम राज्य में है, तो असम आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाता। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था डब्ल्यू ए एन का जो फुल फॉर्म पूछा गया था। तो देखिए डब्ल्यू ए एन का जो फुल फॉर्म होता है ना वो वाइड एरिया नेटवर्क होता है, तो ये फुल फॉर्म आपका करेक्ट आंसर हो जाता। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि सिख धर्म के पांच तख्त इनमें से जो है कौन शामिल नहीं है। तो देखिए सिख धर्म के जो पांच प्रमुख तख्त हैं ना वो कौन कौन से हैं, तो एक तो आपका अकाल तख्त हो गया, एक आपका जो है श्री हरि मंदिर साहिब तख्त हो गया, उसके बाद केशवगढ़ साहिब तख्त ये भी आपका हो गया, श्री हजूर साहिब तख्त ये भी चौथे नंबर का हो गया, उसके बाद जो है श्री दमदमा साहिब तख्त ये भी जो आपका सिख धर्म का प्रमुख तख्त है। तो ये पांच तो आपके सिख धर्म के प्रमुख तख्त है। इसके अलावा एक और आपका ऑप्शन में दिया होगा, वही जो आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा, क्योंकि आपके क्वेश्चन में जो है शामिल नहीं है पूछा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि हिमाचल प्रदेश के संस्थापक यानी फाउंडर कौन थे। तो देखिए हिमाचल प्रदेश के जो संस्थापक थे ना ये यशवंत सिंह परमार थे, तो यशवंत सिंह परमार आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाता। बात कर ले प्रथम सीएम कौन थे हिमाचल प्रदेश के, तो ये यशवंत सिंह परमार थे, तो ये भी आपको याद रखना है। भारत का कौन सा राज्य बना था हिमाचल प्रदेश, तो ये 18वां राज्य बना था, और ये 18वां राज्य कब बना था तो ये भी आपको याद रखना है कि भारत का जो ये 18वां राज्य है ना ये 18 दिसंबर 1971 को बना था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि मृतकों का टीला ये जो किसे कहा जाता है, तो देखिए मृतकों का जो टीला है ना ये मोहनजोदाड़ो को कहा जाता है, तो मोहनजोदाड़ो आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाता। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि प्राचीन काल में कामरूप जो ये किस राज्य का पुराना नाम था, तो देखिए असम राज्य का जो पुराना नाम था ना वो कामरूप था, तो असम राज्य आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाता। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि China artificial moon in which city, यानी पूछा ये गया था, मैं आपको हिंदी में बता दूं कि चाइना के जो मून मिशन शहर का जो नाम है ना वो किस शहर के नाम पे रखा गया है, सॉरी ठीक है, तो ये जो है चेंगडू शहर के नाम पे रखा गया है, तो चेंगडू जो आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। और मैं आपको बता दूं कि ये जो आपका आर्टिफिशियल मून है ना ये एक कृत्रिम चंद्रमा उपग्रह भी है, ठीक है, और इसे जो है चेंगदू शहर के दक्षिण पश्चिम इलाके में स्थापित किया जाएगा, तो चेंगदू आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाता।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि गांधी शांति पुरस्कार 2018 में जो है ये किस खोज के लिए दिया गया था? तो देखिए गांधी शांति पुरस्कार 2018 में जो है ये आपका कुष्ठ रोग उन्मूलन के खोज के लिए जो है वो दिया गया था। तो कुष्ठ रोग उन्मूलन आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाता। बात कर ले 2018 में ये किसे दिया गया था? तो देखिए विश्व स्वास्थ्य संगठन के सद्भावना दूत यो ए ई ससाकावा को दिया गया था। तो इनका नाम भी आपको याद रखना है कि गांधी शांति पुरस्कार 2018 में किसे दिया गया था? तो ये योही ससाकावा को दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है कि आईसीसी के हॉल ऑफ फेम में जो है भारत के छठे भारतीय कौन है इस सूची में जगह पाने वाले? तो देखिए छठे जो भारतीय है ना वो सचिन तेंदुलकर हैं। तो सचिन तेंदुलकर आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाता और इन्हें जो है 2019 में शामिल किया गया था और यहाँ पे जो छठवें क्वेश्चन में मेंशन कर दिया गया था। तो छठवें भारतीय कौन थे? तो ये सचिन तेंदुलकर थे। बात कर ले 2018 में किसे शामिल किया गया था? तो ये राहुल द्रविड़ को शामिल किया गया था। तो ये भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है कि संपूर्ण क्रांति यानी जो टोटल रेवोल्यूशन जिसको इंग्लिश में कहते हैं उसके जनक के रूप में जो किसे जाना जाता है? तो देखिए संपूर्ण क्रांति के जनक के रूप में जो है ये जयप्रकाश नारायण को जाना जाता है। तो जयप्रकाश नारायण आपका करेक्ट आंसर हो जाता। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका देखिए लुढ़कती पहाड़ियों यानी जो रोलिंग माउंटेन का राज्य ये जो किसे कहा जाता है? जहाँ पे ऑप्शन में आपका अरुणाचल प्रदेश, मिजोरम, मणिपुर और नागालैंड दिया हुआ था। तो देखिए रोलिंग माउंटेन का राज्य जो है ना ये आपका मिजोरम राज्य को कहा जाता है। तो मिजोरम आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाता। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है कि ग्रीन नोबेल पुरस्कार यानी जो गोल्डमैन इन्वायरमेंट प्राइज 2020 में जो ये किसे आ, किसे जो है सम्मानित नहीं किया गया पूछा गया था। तो देखिए गोल्डमैन 2020 पर्यावरण से पुरस्कार से जो है छः व्यक्तियों को सम्मानित किया गया था। वो छः व्यक्ति का आप नाम देख लो, इसमें से जो आपका तीन तो ऑप्शन में दिया रहेगा, एक जो आपका ऑप्शन में नहीं दिया होगा ना वो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा क्योंकि जो आपका क्वेश्चन में नहीं पूछा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका देखिए चेंजिंग इंडिया पुस्तक के लेखक कौन है? तो देखिए चेंजिंग इंडिया पुस्तक के जो लेखक है ना ये डॉक्टर मनमोहन सिंह है। तो मनमोहन सिंह आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाता। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका देखिए महात्मा गांधी जी ने जो है इनमें से कौन सा आंदोलन नहीं चलाया था? जहाँ पे ऑप्शन में आपका चंपारण सत्याग्रह, असहयोग आंदोलन, सविनय अवज्ञा आंदोलन और बारदोली सत्याग्रह दिया हुआ था। तो देखिए ये जो बारदोली सत्याग्रह है ना इसका नेतृत्व जो है वल्लभ भाई पटेल के द्वारा किया गया था। तो बारदोली सत्याग्रह जो आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाता। और ये जो बारदोली सत्याग्रह था ना ये आपका प्रमुख किसान आंदोलन था, तो ये भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि सर्वाधिक फिल्म पुरस्कार ये जो किस व्यक्ति ने जीते हैं, यहाँ पे जो राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार पूछा गया था, ठीक है। तो सर्वाधिक जो राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार है ना ये आपके जावेद अख्तर ने जीता है। जावेद अख्तर जो है आठ बार राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार जीत चुके हैं। तो जावेद अख्तर आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। आपको मैं बता दूं कि सत्यजीत रे ने जो है छः बार जो है राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार जीत चुके हैं, तो ये भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि भारतीय संविधान में जर्मनी देश से जो है क्या शामिल किया गया है। तो देखिए भारतीय संविधान में जो आपका आपातकाल के समय मौलिक अधिकारों का जो निलंबन है ना, ये आपका जर्मनी देश के संविधान से लागू किया गया है। तो ये जो आपका आपातकाल के समय मौलिक अधिकारों का निलंबन, ये जो आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाता, जो कि आपका जर्मनी देश से शामिल किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यह था कि फीफा 2026 की मेज़बानी जो है कौन सा देश नहीं करेगा, जहाँ पे ऑप्शन में आपका यूएसए, मैक्सिको, कनाडा और ब्राज़ील दिया हुआ था। तो देखिए फीफा 2026 का जो मेज़बानी है ना, ये ब्राज़ील देश नहीं करेगा, तो ब्राज़ील आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाता। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यह था कि सीएजी का कार्यकाल जो है ये कितने वर्ष तक का होता है। तो देखिए सीएजी का जो फुल फॉर्म होता है ना, वो controller and auditor general of India होता है और इनका जो कार्यकाल होता है ना वो छः वर्ष या पैंसठ वर्ष जो भी पहले हो वो जो है इनका कार्यकाल होता है। तो आपके ऑप्शन में जो है छः वर्ष दिया हुआ था, तो छः वर्ष आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाता। और आपको कमेंट करके जवाब देना है दोस्तों कि वर्तमान में जो है भारत के सीएजी कौन है, ये जो आपको कमेंट करके ज़रूर जवाब देना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है कि सागरमाला परियोजना जो ये किससे संबंधित है। तो देखिए ये जो सागरमाला परियोजना है ना, ये भारत के बंदरगाहों के आधुनिकीकरण का विकास से संबंधित है। तो ये जो आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाता। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है कि सुभाष चंद्र बोस से संबंधित कौन सा कथन गलत है, जहाँ पे ऑप्शन में जो आपका फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना, तो पहला जो ऑप्शन है फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना, तो ये तो सुभाष चंद्र बोस के द्वारा किया गया था। सेकंड जो ऑप्शन था असहयोग आंदोलन में भाग नहीं लिए थे, तो ये जो आपका कथन जो है आपका गलत था, क्योंकि असहयोग आंदोलन में जो है सुभाष चंद्र बोस भाग लिए थे। तो ऑप्शन टू आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाता। और एक ऑप्शन और मुझे बच्चों के द्वारा मिले थे कि सुभाष चंद्र बोस को जो है यरवदा की जेल में भेजा गया था, तो ये भी जो आपका कथन सही था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका देखिए इसमें से शाहजहां ने किसका निर्माण नहीं करवाया था, जहाँ पे ऑप्शन में जो आपका बुलंद दरवाज़ा दिया हुआ था, तो देखिए बुलंद दरवाज़ा का जो निर्माण है ना ये अकबर के द्वारा करवाया गया था, तो इसलिए बुलंद दरवाज़ा आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाता। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि सिंधु नदी और जास्कर नदी का संगम स्थान पूछा गया था, तो देखिए सिंधु नदी और जास्कर नदी का जो संगम स्थान है ना ये आपका लद्दाख में है, तो लद्दाख आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाता। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका था कि किस देश ने हैकिंग से बचने के लिए जो है क्वांटम सैटेलाइट लॉन्च किया है, जहाँ पे ऑप्शन में आपका भारत, चाइना, जापान और यूएसए। तो देखिए हैकिंग से बचने के लिए जो क्वांटम सैटेलाइट लॉन्च किया ना ये चाइना देश ने किया है, तो चाइना आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाता। नेक्स्ट आपका देखिए कौन सा क्षारीय विलयन यानी जो अल्कलाइन सॉल्यूशन नहीं है, जहाँ पे ऑप्शन में आपका sodium hydroxide, aluminium hydroxide, calcium hydroxide और मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड दिया हुआ था। तो देखिए ये जो एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड है ना ये आपका अल्कलाइन सॉल्यूशन नहीं है, क्योंकि जो ये एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड है ना ये किस प्रकार का नेचर का है, तो एम्फोटेरिक नेचर का है, तो इसलिए एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाता।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपका देखिए इंडिया इको मार्क के जो है लोगो में क्या है? तो देखिए इंडिया का इको मार्क में जो लोगो है ना ये ग्रीन डॉट का है, तो ग्रीन डॉट आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाता। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका देखिए जो एनर्जी हम खाने में लेते हैं उसे जो है किस में मापते हैं? तो देखिए जो एनर्जी हम खाने में लेते हैं ना उसे जो है कैलोरी में मापते हैं, तो कैलोरी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाता। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका देखिए कौन सा गैस रूम टेम्परेचर पर जो है येलो कलर का होता है? तो देखिए आपका जो क्लोरीन गैस है ना ये आपका रूम टेम्परेचर पर जो है येलो कलर का होता है, तो क्लोरीन गैस आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाता। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है कि संयुक्त राष्ट्र दिवस संगीत समारोह 2020 की थीम पूछी गई थी। तो देखिए 2020 का जो थीम रहा था ना वो द फ्यूचर वी वांट, ये जो है संयुक्त राष्ट्र दिवस संगीत समारोह का थीम रहा था, तो द फ्यूचर वी वांट आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाता। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है कि इनमें से कौन सा बांध जो है वो सही सुमेलित नहीं है, जहाँ पे ऑप्शन में आपका शक्ति सागर बांध केरल दिया हुआ था। तो देखिए ये जो शक्ति सागर बांध है ना ये आपका केरल राज्य में नहीं है, तो ये जो आपका सही यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाता। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका देखिए इनमें से कौन सी ओपन सोर्स ऑपरेटिंग सिस्टम है, जहाँ पे ऑप्शन में आपका लिनक्स, एम एस वर्ड और एम एस डॉस दिया हुआ था। तो देखिए ये जो एम एस डॉस है ना ये आपका ओपन सोर्स ऑपरेटिंग सिस्टम है, तो एम एस डॉस आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाता। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि इनमें से कौन सा सही सुमेलित नहीं है, जहाँ पे ऑप्शन में आपका ओ एन जी सी की जो स्थापना है 1956 में किया गया है, तो ये तो आपका सही सुमेलित था। उसके बाद था कि दामोदर घाटी परियोजना ये जो कब स्थापित किया गया था, तो ये ऑप्शन में जो आपका उन्नीस सौ अंठावन दिया गया था, लेकिन दामोदर घाटी परियोजना जो है ये आपका 1948 में स्थापित किया गया था, तो ये जो आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा क्योंकि यही जो आपका सही सुमेलित नहीं था। नेक्स्ट आपका था कि उस वही ग्रह का नाम क्या है जिसे जो पृथ्वी का चचेरा भाई या उसे जो पृथ्वी 2.0 भी कहा जाता है। तो देखिए पृथ्वी का चचेरा भाई या फिर पृथ्वी 2.0 जो है ये कैपलर चार सौ बावन बी को कहा जाता है, तो कैपलर फोर फाइव टू आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाता। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था इंग्लिश चैनल और उत्तरी सागर को जोड़ने वाली जल संधि कौन सी है? तो देखिए इंग्लिश चैनल और उत्तरी सागर को जोड़ने वाली जो जल संधि है ना ये आपका डोवर जल संधि है, तो डोवर जल संधि आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाता। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि कर्मकारों के लिए निर्वाह मजदूर मजदूरी सॉरी किस अनुच्छेद में उल्लेखित है? तो देखिए कर्मकारों के लिए जो निर्वाह मजदूरी है ना ये आपका अनुच्छेद 43 में उल्लेखित है, तो अनुच्छेद 43 आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाता। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया यानी महान्यायवादी के संबंध में जो है कौन सा कथन सत्य नहीं है, जहाँ पे ऑप्शन में आपका मंत्रिमंडल का सदस्य नहीं होता है, तो ये जो आपका कथन सत्य था। संसद कार्यवाही में भाग ले सकते हैं, तो ये भी आपका कथन सत्य था। संसद के में मतदान का अधिकार होता है, तो ये जो है कथन आपका गलत दिया हुआ था क्योंकि उनके पास जो है मतदान का अधिकार नहीं होता है, तो ऑप्शन सी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाता। अब जो हम लोग प्रथम पाली के क्वेश्चंस को देख लेते हैं।
पहला क्वेश्चन आया था कि विश्व जनसंख्या दिवस ये जो है कब मनाया जाता है? तो देखिए विश्व जनसंख्या दिवस जो है ना ये प्रतिवर्ष 11 जुलाई को मनाया जाता है। तो 11 जुलाई आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाता। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि विश्व की तीसरी सबसे बड़ी नदी कौन सी है? तो देखिए विश्व की जो तीसरी सबसे बड़ी नदी है ना ये यांगतजी नदी है। और ये यांगतजी नदी किस देश में है? तो ये चीन देश में है और ये एशिया की सबसे बड़ी नदी है। तो अगर पूछा जाए कि एशिया की सबसे बड़ी नदी कौन सी है तो फिर आपका यांगतजी नदी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। और विश्व की तीसरी सबसे बड़ी भी जो नदी है ना वो यांगतजी नदी है। तो यांगतजी नदी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। बात कर ले इसकी लंबाई कितनी है तो तिरसठ सौ किलोमीटर है। तो इसकी लंबाई भी आपको याद रखना है। बात कर ले विश्व का प्रथम जो है सबसे बड़ी नदी कौन सी है तो ये नील नदी है जो कि आपका अफ्रीका में है। और इसकी कुल लंबाई कितनी है तो 6650 किलोमीटर है। तो इसकी लंबाई भी आपको याद रखना है। बात कर ले विश्व की दूसरी सबसे बड़ी नदी कौन सी है तो ये अमेजन नदी है जो कि आपका साउथ अमेरिका में है। और इसकी लंबाई कितनी है तो चौंसठ सौ किलोमीटर है। तो ये भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि दीन ए इलाही धर्म जो ये किसने शुरू किया था? तो देखिए दीन ए इलाही जो धर्म है ना ये आपका अकबर के द्वारा शुरू किया गया था। और इन्होंने जो कब शुरू किया था अकबर ने, तो पंद्रह सौ बिरासी में शुरू किया था। तो अकबर जो आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाता। यहाँ से एक क्वेश्चन और पूछा जाता है कि दीन ए इलाही धर्म स्वीकार करने वाला जो प्रथम व अंतिम हिंदू कौन था? तो देखिए प्रथम व हिंदू जो था ना वो बीरबल था, जिन्होंने जो है दीन ए इलाही धर्म को जो है स्वीकार किया था। तो ये भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है कि जापान की संसद का नाम पूछा गया था। तो देखिए जापान की जो संसद का नाम है ना वो डायट है। तो डायट आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाता। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ था कि एक्सरे का आविष्कार ये जो किसने किया था? तो देखिए एक्सरे का जो आविष्कार है ना ये रॉन्टजन के द्वारा किया गया था। तो रॉन्टजन आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाता। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका देखिए भारत का राष्ट्रीय धरोहर पशु कौन सा है, यानी जो नेशनल हेरिटेज एनिमल कौन सा है? तो देखिए ये जो हाथी है ना ये भारत का राष्ट्रीय धरोहर पशु है। तो हाथी जो आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाता। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका देखिए बक्सर का युद्ध ये जो है कब हुआ था? तो देखिए बक्सर का जो युद्ध है ना ये 22 अक्टूबर 1764 को लड़ा गया था। तो 22 अक्टूबर 1764 आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाता। कल जो आपका पूछा गया था कि हल्दी घाटी का युद्ध कब हुआ था, तो ये 18 जून 1576 को हुआ था। इससे पहले आपके ntpc एग्जाम में पूछा गया है कि प्लासी का युद्ध कब हुआ था, तो ये 23 जून सत्रह सौ सत्तावन को हुआ था। तो ये सारे फैक्ट आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका देखिए erase of sorry ease of doing business index 2020 में जो है भारत की रैंक पूछी गई थी। तो देखिए ease of doing business index में जो 2019-20 में भारत की रैंक रही थी ना वो तिरसठवें रैंक पर रहा था। टोटल 190 देशों में जो है भारत को तिरसठवां रैंक प्राप्त हुआ था। तो तिरसठवां आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाता। बात कर ले 2018-19 में जो है भारत की रैंक क्या रही थी, तो देखिए 2018-19 में जो है भारत की रैंक जो है वो सतहत्तरवें रैंक पर रहा था। तो ये भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि यांत्रिक ऊर्जा को जो है विद्युत ऊर्जा में कौन सा यंत्र बदलता है। तो देखिए यांत्रिक ऊर्जा को जो विद्युत ऊर्जा में है ना ये डायनेमो बदलता है। तो डायनेमो आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाता। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि एक टे, टेराबाइट इक्वल टू जो है कितना जीबी होता है। तो देखिए एक टेराबाइट इक्वल टू जो है 1024 गीगाबाइट होता है। तो 1024 आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाता। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका देखिए नासा का जो फुल फॉर्म पूछा गया था, तो देखिए नासा का जो फुल फॉर्म होता है ना वो National Aeronautics and Space Administration होता है। तो ये फुल फॉर्म आपका करेक्ट आंसर हो जाता। बात कर ले नासा की स्थापना कब की गई थी, तो ये एक अक्टूबर उन्नीस सौ अंठावन को किया गया था। मुख्यालय कहाँ पर है, तो ये वाशिंगटन डीसी संयुक्त राज्य अमेरिका में है। तो ये फैक्ट भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका याद है कि इनमें से कौन सा यूनेस्को की धरोहर स्थल की सूची में जो है वो शामिल नहीं है। जहाँ पे ऑप्शन में आपका ताजमहल, लाल किला, चार मीनार और अजंता की गुफाएं दिया हुआ था। तो देखिए ये जो ताजमहल, लाल किला और जो अजंता की गुफाएं हैं ना, ये आपका यूनेस्को की धरोहर स्थल की सूची में शामिल है। लेकिन ये जो चार मीनार है ना, ये आपका यूनेस्को की धरोहर स्थल में शामिल नहीं है। जो कि आपका चार मीनार कहाँ पर है, तो ये हैदराबाद में है। तो चार मीनार आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाता। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका देखिए 1931 में पहली बोलती फिल्म का नाम पूछा गया था। तो देखिए पहली जो बोलती फिल्म थी ना वो आलम आरा थी और इसे जो है कब प्रकाशित किया गया था, तो 1931 में से जो है इसे रिलीज़ किया गया था। तो आलम आरा आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाता। बात कर ले भारत की पहली फिल्म कौन सी थी, तो देखिए भारत की जो पहली फिल्म थी ना वो राजा हरिश्चंद्र थी, लेकिन वह जो है मुख्य फिल्म थी यानी बिना बोलते हुए वाली फिल्म थी। और इसे जो है कब रिलीज़ किया गया था, तो ये 1913 में रिलीज़ किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका देखिए आरबीआई द्वारा जो है डिजिटल पेमेंट वृद्धि का बेस ईयर कौन सा था, तो देखिए आरबीआई द्वारा जो डिजिटल पेमेंट वृद्धि का जो बेस ईयर था ना ये मार्च 2018 था। तो मार्च 2018 आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाता। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका देखिए लॉर्ड डलहौजी द्वारा 1848 में जो है किस नीति को लागू किया गया था, तो देखिए लॉर्ड डलहौजी द्वारा जो 1848 में जो है ये हड़प की नीति यानी जो डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स जिसे जो है व्यापगत का सिद्धांत भी बोला जाता है, तो इसे जो है लॉर्ड डलहौजी के द्वारा जो है वो लागू किया गया था। तो व्यपगत का सिद्धांत आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाता। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका देखिए इनमें से सबसे पुरानी ऑयल फील्ड फैक्ट्री जो है कौन से राज्य में है, तो देखिए ऑयल फील्ड जो सबसे पुरानी फैक्ट्री है ना ये आपका डिगबोई असम राज्य में है। और इसे जो है कब शुरुआत किया गया था इसकी, तो 1866 में इसकी शुरुआत की गई थी। तो असम जो आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाता।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि टीपू सुल्तान ये जो किस स्थान से संबंधित है? तो देखिए ये जो टीपू सुल्तान है ना, ये श्रीरंगपट्टनम से संबंधित है। टीपू सुल्तान की जो मृत्यु हुई थी वो कहाँ पर हुई थी? तो श्रीरंगपट्टनम में हुआ था। और ये श्रीरंगपट्टनम किस राज्य में है? तो ये आपका कर्नाटक राज्य में है। तो ये भी आपको याद रखना है। तो श्रीरंगपट्टनम आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाता। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका देखिए इनमें से किस रंग में जो प्रकाश संश्लेषण सबसे अधिक होता है? तो देखिए सबसे ज़्यादा जो प्रकाश संश्लेषण है ना वो लाल रंग में होता है। तो लाल रंग आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाता। बात कर ले सबसे कम जो है किस किस रंग में होता है, तो वो आपका हरा रंग में होता है। तो ये भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट आपका देखिए ऑस्ट्रेलिया में स्किन कैंसर जो ये किस प्रकार की पराबैंगनी किरणों से होता है, जहाँ पे ऑप्शन में आपका ultraviolet A, ultraviolet B, ultraviolet A plus, ultraviolet B दिया हुआ था और चौथे ऑप्शन में जो कोई नहीं दिया हुआ था। तो देखिए मैं आपको बता दूं कि ऑस्ट्रेलिया में जो स्किन कैंसर हो रहा है ना, ये आपका अल्ट्रावायलेट बी पराबैंगनी किरणों से हो रहा है। तो अल्ट्रावायलेट बी जो आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका देखिए महान्यायवादी के संबंध में जो है कौन सा कथन जो है आपका सही नहीं है, जहाँ पे ऑप्शन में आपका मंत्रिमंडल का सदस्य नहीं होता है, तो ये जो आपका कथन जो है वो सही है। अपने मत को नहीं दे सकता, तो ये भी कथन आपका सही है। किसी भी सदन में बोल सकता है, ये जो कथन है ना वो गलत है। तो ऑप्शन थ्री जो आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा, यानी किसी भी सदन में जो है महान्यायवादी नहीं बोल सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि यूएफा चैंपियंस लीग 2020 का जो फाइनल मैच है ये कहाँ पर खेला गया था? तो देखिए यूएफा चैंपियंस लीग 2020 का जो फाइनल मैच है ना ये आपका स्टैडियो डे ल्यूज लिस्बन में खेला गया था और ऑप्शन में जो आपका लिस्बन दिया हुआ था, तो लिस्बन जो आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाता। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका देखिए इनमें से कौन जो है वो सदिश राशि नहीं है। सदिश राशि को इंग्लिश में जो वेक्टर क्वांटिटी बोला जाता है। तो देखिए आपका ऑप्शन में जो बल, पावर, विस्थापन और त्वरण दिया हुआ था। तो देखिए ये जो पावर है ना ये आपका स्केलर क्वांटिटी है, यानी जो अदिश राशि है। तो पावर जो आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाता। आपको मैं समझा दूं कि सदिश राशि होता क्या है। तो देखिए सदिश राशि वो राशि होता है ना जिस भौतिक राशि में आपका परिमाण यानी जो आपका मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन दिशा दोनों होता है, उसे जो हम लोग क्या बोलते हैं तो सदिश राशि बोला जाता है। जैसे कि आपका एग्जाम्पल पे बल, विस्थापन, त्वरण, ये सब जो आपके सदिश राशि हो गए। अब बात कर लेते हैं अदिश राशि। तो अदिश राशि में जो आपका डायरेक्शन नहीं होता है, सिर्फ आपका क्या होता है तो मैग्नीट्यूड होता है यानी परिमाण होता है, तो इसलिए जो इसे अदिश राशि बोला जाता है। और अदिश राशि जो होता है वो कौन सा होता है तो वो पावर होता है। तो पावर आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका देखिए ई नाम पोर्टल को जो है कब लॉन्च किया गया था? तो देखिए ई नाम पोर्टल को जो है ये 14 अप्रैल 2016 को लॉन्च किया गया था। तो 14 अप्रैल 2016 आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाता। लेकिन कुछ बच्चे बोल रहे थे कि ई नाम पोर्टल जो ये किससे संबंधित है, ये क्वेश्चन पूछा गया था। तो वो भी मैं आपको बता दूं कि ई नाम जो पोर्टल है ना ये आपका कृषि उत्पादों की बिक्री के लिए जो है एक ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है और ये कृषि उत्पादन से संबंधित है। तो कृषि उत्पादन आपका फिर करेक्ट आंसर हो जाता। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका था कि कटक जिला ये जो है किससे संबंधित है? तो देखिए ये जो कटक जिला है ना, ये सुभाष चंद्र बोस से संबंधित है। तो सुभाष चंद्र बोस आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाता। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका देखिए इनमें से फसल कटाई के समय कौन सा त्यौहार मनाया जाता है? तो देखिए फसल कटाई के समय जो है ये पोंगल त्यौहार मनाया जाता है। और ये पोंगल त्यौहार किस राज्य का त्यौहार है? तो ये तमिलनाडु राज्य का त्यौहार है। तो ये भी आपको याद रखना है। तो पोंगल जो आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाता। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर था कि इनमें से कौन सी कंप्यूटर की हाई लेवल लैंग्वेज नहीं है? जहाँ पे ऑप्शन में आपका जावा, सी प्लस प्लस, सी और मशीन लैंग्वेज दिया हुआ था। तो देखिए ये जो जावा, सी प्लस प्लस और सी है ना, ये आपका कंप्यूटर का हाई लेवल लैंग्वेज है। लेकिन ये जो मशीन लैंग्वेज है ये कंप्यूटर का हाई लेवल लैंग्वेज नहीं है। तो मशीन लैंग्वेज आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाता। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि लेदर एंड कोको रिवॉल्यूशन जो है ये किससे संबंधित है? तो देखिए ये जो लेदर एंड कोको रेवोल्यूशन है ना, ये आपका भूरी क्रांति यानी ब्राउन रेवोल्यूशन से संबंधित है। तो भूरी क्रांति आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाता। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका देखिए कौन से फंगल डिजीज़ यानी कवक से होने वाला रोग है? तो देखिए जहाँ पे ऑप्शन में जो आपका शुगर केन और रेड डॉट दिया हुआ था। तो देखिए जो गन्ने में आपका जो होता है ना कवक, वो रेड डॉट होता है। तो शुगर केन जो आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाता। लेकिन कुछ बच्चे बता रहे थे कि पूछा ये गया था कि कौन सी जो है फंगल डिजीज़ यानी कवक से होने वाला रोग नहीं है, ये पूछा गया था। तो मैं आपको बता दूं कि कुछ ऑप्शन जो है मुझे मिले थे, जहाँ पे जो आपका एक क्या था कि वीट यानी जो गन्ना से जो आपका कौन सा होता है तो मोज़ेक होता है, तो वो किस प्रकार का रो, आपका रोग है, तो वो जो आपका वायरल डिजीज़ रोग है। तो अगर ये वीट और मोज़ेक दिया होगा ना, तो फिर आपका जो है वीट और मोज़ेक जो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो आप देख लेना कि आपके क्वेश्चन में जो है क्या पूछा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ था कि ब्रेग्जिट ये जो किस वर्ष हुआ था? तो देखिए ये जो ब्रेग्जिट है ना, इसमें क्या हुआ था कि यूके जो है यूरोपियन यूनियन से अलग हुआ था। और ये कब हुआ था? तो 31 जनवरी 2020 को हुआ था। तो 31 जनवरी 2020 आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाता। तो इतने क्वेश्चन जो आज मुझे बच्चों के द्वारा मिले हैं दोस्तों, जो कि 100% रियल और जेन्युइन है। तो अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक thank you, all the best.